जैसा आप सब लोग जानते हैं कि मौजूदा दिल्ली सरकार सबसे ज़ादा जोर शिक्षा के उपर दे रही है हमारा ये लक्ष है कि दिल्ली में पैदा होने वाला कोई भी बच्चा पैसे की कमी की वज़े से या गरीबी की वज़े से आज इस कॉंपिटिशन के दौर में अच्छी शिक्षा पाने से वंचित नहीं रहना चाहिए उस दिशा में हमने कई कदम उठाए है हमने एक तरफ जहां बारवी क्लास तक की शिक्षा बिल्कुल फ्री की हुई है बारवी क्लास तक की शिक्षा सरकारी स्कूलों में अभी तक सरकारी स्कूलों की हालत बहुत खराब हुआ करती थी हमने सरकारी स्कूलों को बहुत शांदार बनाया अब बहुत सारे लोग अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल से निकाल के सरकारी स्कूलों में भरती करा रहे हैं तो बारवी क्लास तक की शिक्षा फ्री है बारवी के बाद जब बच्चा कॉलेज में जाता है तो कॉलिज में पढ़ने के लिए उनको सरकार 10 लाक रुपए तक का लोन देती है तो एक तरह से बारवी के बाद भी बच्चे को अपने माबब से पैसे लेने के लिए बच्चा अपने माबब की आर्थिक स्थिती के ऊपर उसको निर्भर नहीं करना पड़ता वो अपने पैरों पे खड़ा हो सकता है लेकिन आज competition का जमाना है competition के जमाने में बारवी के बाद बच्चे को अच्छे medical college में, engineering college में या और सारे कई professional courses में admission लेने के लिए coaching करनी पड़ती है जो बच्चे गरीब परिवार में पैदा होते हैं वो बच्चे उनमें भी बहुत बच्चे intelligent होते हैं लेकिन आज competition इतना ज्यादा होता है कि वो बच्चे अच्छी coaching के अभाव में उन बच्चों से पिछड जाते हैं जो बच्चे आर्थिक स्थिती से में मजबूत परिवारों में पैदा होते हैं और जिनको अच्छी coaching मिल जाती है उसी तरह से graduation के बाद जब नौकरी के टाइम आता है civil services exam देने होते हैं railway के exam देने होते हैं SSC के exam देने होते हैं उसमें भी बच्चे पिछड जाते हैं जिनको अच्छी coaching ने मिल पाती गरीबी के कारण वो बच्चे पिछड जाते हैं हम नहीं चाते कि कोई भी बच्चे अपनी गरीबी के कारण किसी भी competition में पीछे रह जाए ऐसे सभी बच्चों का खयाल रखने के लिए हमने एक साल पहले एक साल पहले जैभी मुख्यमंत्री योजना निकाली थी अभी तक जो योजना चल रही थी जैभी मुख्यमंत्री योजना प्रतिभा विकास योजना ये योजना केवल SC कैटेगरी के students के लिए थी और इस योजना में 40,000 रुपे maximum आर्थिक सहायता दी जाती थी कोचिंग के लिए ये पिछले एक साल से चल रही है इस योजना के implementation के दौरान अब देखा गया एक तो ये देखा गया कि 40,000 रुपे कम पढ़ रहे हैं बच्चों को अच्छे कोचिंग इस्ट्यूट्स के अंदर 40,000 रुपे कम पढ़ते हैं और दूसरा ये देखा गया कि SC कैटेगरी के अलावा बहुत सारे गरीब बच्चे हैं जो इसका benefit नहीं उठा पा रहे हैं तो अभी अभी cabinet की meeting हुई है जिसमें ये निरने लिया गया है कि अब ये राशी 40,000 से बढ़ा कि एकलाख कर दी गई है कि अब अगर कोई बच्चा इसमें लेना चाहेगा तो अलग-अलग कैटेगरी है जो मैं भी बताऊँगा आपको और कि इस exam में इतने पैसे दिये जाएंगे इस exam के लिए इतने कोचिंग के लिए इतने पैसे दिये जाएंगे लेकिन इसके साथ-साथ अब यह योजना सब के लिए लागू होगी SC students के लिए भी लागू होगी OBC के लिए भी लागू होगी और आर्थिक दृष्टी से कमजोर जनरल कैटेगरी के बच्चों के उपर भी यह योजना लागू होगी तो तीनों कैटेगरी के गरीब बच्चों के उपर ये योजना लागू होगी तो जैसे civil services exams है पहले हमने पास किया था कि केवल 5 महिने की coaching दी जाएगी और 40,000 रुपए लेकिन ये देखने में आया कि 5 महिने की coaching से उनका काम नहीं चलता अब इसको कर दिया गया कि 12 महिने की coaching होगी और 1,00,000 रुपए दिये जाएंगे इसके अलावा civil services में ही optional subjects के लिए 4 महिने की coaching और 40,000 रुपए judicial services exam के लिए 12 महिने की coaching और 1,00,000 रुपए professional courses में 11 महिने की coaching और 1,00,000 रुपए MBA, CLAT वगएरा के professional courses के entrance exam के लिए 6 महिने की coaching और 50,000 रुपए group A और group B के exams के लिए other than civil services 6 महिने की coaching और 50,000 रुपए other group A and B exams conducted by state public service commissions SSC, officers grade exams etc 5 महिने की coaching 30,000 रुपए group C की post के लिए 4 महिने की coaching 25,000 रुपए और interview की coaching के लिए 10,000 रुपए इसने एक panel बना दिया गया coaching institutes का जिनके साथ सरकार ने agreement किया है उन coaching institutes ने सरकार को काफी सस्ते rates ओफर की है तो इन coaching institutes में अगर किसी बच्चे का admission होता है तो सीधे coaching institute को सरकार पैसा दे देगी इसके अलावा अगर कुछ institutes ऐसे हैं काफी premium institutes जो सामने नहीं आए उन्होंने agreement नहीं किया उदर अगर किसी बच्चे का admission होता है तो इस limit तक हम सीधे बच्चे को सहायता मोहिया करा देंगे और इसमें एक condition है कि बच्चा दिल्ली का होना चाहिए तो उसने दस्वी और बार्वी क्लास दिल्ली से पास की होनी चाहिए तभी वो eligible होगा और उसकी family income should be less than 8 lakh rupees तो यह मोटे मोटे तोर पे है पिछले साल जो हमारा experience रहा टोटल टोटल कितने students है पांच हजार 961 स्टूडेंट्स ने पिछले बार इसको अवेल किया था जिसमें से 3280 बच्चों ने 4901 तो यह 3280 बच्चों ने SSC के लिए लिया था 944 बच्चों ने UPSC के लिया था और 739 बच्चों ने professional courses में admission लेने के लिया था जैसा आप लोग जानते हो आप लोग ने अभी देखा भी मीडिया में एक विजय है जो बहुत गरीब बच्चा है उसका IIT में हो गया शशी एक बहुत गरीब बच्ची है उसका medical में हो गया एक बच्चे का N.S.I.T. in Delhi में हो गया एक बच्चे का N.I.T. in Delhi में हो गया एक बच्चे का G.B. Panth Government College Engineering College में हो गया एक बच्चे का B.H.C.U. में हो गया नगबग 36 बच्चों का जेई और नीट में हो गया तो अभी तक के जो experiences है वो बहुत ही encouraging है और ये ये दिखाते हैं कि अगर हम अपने गरीब बच्चों को थोड़ी सी मदद कर दें उनको coaching देने में तो हमारे गरीबों के बच्चे जो है वो बहुत शांदार तरीके से निखर के आ सकते हैं और अपने माबाप की गरीबी दूर कर सकते हैं और देश का विकास कर सकते हैं तो मैं समझता हूं कि ये जैभीम मुख्यमंत्री योजना जो है ये एक बहुत ही महत्वपून योजना है और मुझे खुशी है कि ये बाबासा बंबेटकर के नाम पर ये योजना चला ही जा रही है क्योंकि बाबासा बंबेटकर का सपना ही था कि अच्छी शिक्षा दी जाएगी अगर बच्चों को तो एक पीड़ी के अंदर इस देश से गरीबी और पिछड़ा पंदूर किया जा सकता है इसमें हम पैसे की कमी नहीं होने देंगे जब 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 पड़ेगी ऐलोकेशन बढ़ा दी जाएगे इसमें एलिजिबल है इसमें एलिजिबल है इसमें एलिजिबल है वो बच्चे को मिल जाएगा पर तो कोई ऐसा कर वो आठ लाक हो गया न क्रीमी हो गया सारा उसमें दिल्ली में मुझे इसका इडिया ने है क्योंकि यह वाली आठ लाग एक तरह से केंदर सरकार ने भी इसमें आठ लाग वो किया जो एकनॉमिकली वीकर सेक्शन का उस लिमिट को हमने भी लिया हमने उनको देखके किया मैं आपको बता दूँ यह इसकी इन दिल्ली सरकार की है इसकी इसकी इन अभी पूरे भारत ने वो पूछ रहे है एकनॉमिक लिमिट जो है उनको सोशल विलफेर डिपार्टमेंट सेस्ट डिपार्टमेंट मैं आपके उससे फरक्या बटता अड्मिस्टिटिव डिपार्टमेंट बोई है थैंक्यू